मंगलवार को नागपुर से ताड़ोबा अभयारण्य के कोलारा के पास देवरी यहाँ एक नई सड़क का निर्माण किया जा रहा था, जहां से जाते हुए कार का संतुलन बिगड़ने की वजह से कार नाली में जा गिरी और वही हादसे का शिकार हुई, जिससे कार में बैठे हुए 12 साल के बच्चे के मौके पर ही मृत्यु हुई। साथ ही गाड़ी में बैठे लड़की के चाचा अमिनेश अशोक अग्रवाल की अस्पताल ले जाते दौरान मृत्यु हुई है। कार में ड्राइवर ध्यानेश्वर वसंत नारद, मीनू अमिनेश अग्रवाल, नेहा आशीष अग्रवाल और ईशु अमिनेश अग्रवाल मौजूद थे, जिनमें से दो की मौत। कार में ड्राइवर ध्यानेश्वर वसंत नारद, मीनू अमिनेश अग्रवाल, नेहा आशीष अग्रवाल और ईशु अमिनेश अग्रवाल मौजूद थे, जिनमें से दो की मौत हुई और अन्य चार को इलाज के लिए चिमूर उपजिला अस्पताल में भर्ती कराया गया और आगे के इलाज के लिए नागपुर रेफर किया गया। बताया जा रहा है कि नागपुर से ताड़ोबा अभयारण्य के लिए कोलार के पास देवरी में वन्य विलास रिसोर्ट में ऑनलाइन बुकिंग कर ताड़ोबा जंगल सफारी करने जाते दौरान सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर चिमूर के पास बाम्बू रिसोर्ट से 500 मीटर की दूरी पर यह हादसा घटित हुआ। इस हादसे में आगे की जांच चिमूर पुलिस द्वारा की जा रही है।